नमस्कार, मैं हूं बासित हुसैन, एक बार फिर आपका स्वागत है DESI LAWYER चैनल पर। दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं गिरफ्तारी से जुड़ी हुई कि जो भी व्यक्ति गिरफ्तार पुलिस अधिकारी के द्वारा किया गया है उसके क्या अधिकार हैं और पुलिस अधिकारी किस प्रक्रिया का पालन करते हुए किसी की भी गिरफ्तारी करेगा। तो गिरफ्तारी से जुड़ी हुई पूरी बेसिक जानकारी आपको इस वीडियो में मिलने वाली है। तो मैं उम्मीद करता हूं कि आप इस वीडियो को पूरा लास्ट तक देखेंगे। अगर आपने हमारे यूट्यूब चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो मेरी आपसे गुजारिश है हमारे यूट्यूब चैनल को अभी सब्सक्राइब कीजिए ताकि आप ऐसी नई नई कानूनी जानकारियाँ हासिल कर सकें। तो चलिए शुरू करते हैं। गिरफ्तारी के समय पुलिस वालों को गिरफ्तारी प्रक्रिया का पालन करना अनिवार्य है। सबसे पहले अगर किसी व्यक्ति की गिरफ्तारी की जाती है तो गिरफ्तारी के समय अगर कोई व्यक्ति उपस्थित है तो उसका भी ब्यौरा अरेस्ट मेमो में लिखा जाता है। समय क्या हुआ है, किस पुलिस अधिकारी के द्वारा गिरफ्तारी की गई है, उसका पद क्या है, इन सभी बातों का उसमें ब्यौरा लिखा जाना है। और दूसरी बात ये आती है दोस्तों कि जब किसी व्यक्ति की गिरफ्तारी कर ली जाती है तो 12 घंटे के अंदर अंदर उसके के परिवार को सूचना देना अनिवार्य है। और एक बात और बता दूं मैं आपको कि जब भी अगर किसी व्यक्ति की गिरफ्तारी हो जाए और उसे लगे कि मुझसे पुलिस वाले ऐसा कोई सवाल पूछ सकते हैं कि जिसमें मैं उलझ जाऊं या मेरे खिलाफ मामला बन सकता है, तो उसका ये अधिकार है कि वो चुप रहे, कोई किसी प्रश्न का जवाब तब तक ना दे जब तक कि उसका वकील ना आ जाए। जब आपके परिवार को पता लग जाएगा तो वो किसी न किसी वकील को लेकर आपके पास ज़रूर आएंगे, पूछेंगे आपसे कि किस तरीके से आपकी गिरफ्तारी हुई, किस मामले में आपको उठाया गया है। अगर आपको ज्ञान है, तभी तो कहते हैं ना कि ज्ञान का होना बहुत ज़रूरी होता है। अगर आपको ज्ञान है तो आप खुद स्वयं उन पुलिस वालों से पूछ सकते हैं कि मेरी गिरफ्तारी क्यों की जा रही है, भाई मुझे वजह बताइए, क्या मेरी ज़मानत तुरंत हो सकती है, क्या थाने से ही ज़मानत हो सकती है, फिर कोर्ट जाना पड़ेगा और मेरे वकील को बुलाया जाए। अगर पुलिस वाले आनाकानी करते हैं, देखिए पहली बात तो ये आती है कि अगर आपको थोड़ा सा भी ज्ञान है ना तो पुलिस वालों के अंदर ये शंका पैदा होगी कि यार इस बंदे से उलझना ठीक नहीं है, कि कहीं कुछ गड़बड़ हो जाए तो हमारी नौकरी खतरे में पड़ सकती है। वैसे इंडिया है, पिटाई भी होती है, कुटाई भी होती है, सब कुछ होता है, लेकिन अगर आपको थोड़ा बहुत ज्ञान है तो कुछ ना कुछ आपके साथ ज़रूर सही होगा। अगर आपका वकील आ जाता है आपके पास तो आपको कुछ ऐसे वो पॉइंट बताएगा जिसको आप जब पुलिस वाले आपसे कोई सवाल पूछे तो उसके अनुसार आप उनको जवाब दें। और दूसरी बात आती है गिरफ्तारी से जुड़ी हुई कि अगर किसी महिला की गिरफ्तारी की जाती है तो उसकी गिरफ्तारी केवल महिला पुलिसकर्मी की ही द्वारा की जा सकती है। सूर्य डूबने के बाद और सूर्य निकलने से पहले किसी भी महिला की गिरफ्तारी करना गैरकानूनी है। हाँ, विशेष परिस्थितियों में मजिस्ट्रेट की परमिशन के अनुसार उसकी गिरफ्तारी हो सकती है।
सुप्रीम कोर्ट ने तो गिरफ्तारी से संबंधित कई सारी गाइडलाइंस दी है, लेकिन अपनी इंडिया का सिस्टम इतना ज़्यादा बेकार है, इतने ज़्यादा लॉ लचीला है ना कि पुलिस वाले फॉलो करते ही नहीं है। बिना वर्दी में आपको कोई टच नहीं कर सकता, गिरफ्तार नहीं कर सकता, लेकिन आजकल तो ऐसे ही उठा के ले जाते हैं। चलो वो बात छोड़ो, लेकिन फिर भी ज्ञान का होना बहुत ज़रूरी है। अगर आपको थोड़ा भी ज्ञान है तो पुलिस कर्मचारी या पुलिस अधिकारी आपसे ज़रूर तमीज़ से पेश आएगा। उनको ये हक नहीं है कि आपको मारें पीटें। जब भी आपकी गिरफ्तारी होती है और आपको पीसी डिमांड पर लिया जाता है, पीसी डिमांड मतलब पुलिस कस्टडी में सीआरपीसी की धारा एक सौ सड़सठ के अनुसार, 167 के अनुसार अगर आपको पीसी की डिमांड पुलिस कर्मचारी करते हैं, अधिकारी करते हैं, तो आप उस पीसी डिमांड पर जाने से पहले मेडिकल की मांग कर सकते हैं कि भाई मेरा मेडिकल कराया जाए, चाहे आपके भले ही पेट में दर्द हो, कहीं भी छोटे मोटा कोई भी दिक्कत हो तो आप मेडिकल कराएं उसका। इसका एक पहलू ये होगा ना कि जब उसके बाद पुलिस अधिकारी पूछताछ के समय आपके साथ मारपीट नहीं कर सकते, क्योंकि अगर आपकी एक खुरेच भी होगी तो मेडिकल में आ जाएगी, हाँ इस बंदे की ये खुरेच है, इतनी चोटें हैं इसके या मामूली सी चोट है, उसके बाद वो मारपीट नहीं कर सकते। अब देखते हैं दोस्तों कितने पॉइंट बनते हैं अपनी गिरफ्तारी से जुड़े हुए। पहला पॉइंट तो ये बनता है कि जब भी किसी की गिरफ्तारी की जाएगी तो पुलिस वाला फुल यूनिफॉर्म में होगा और अरेस्ट मेमो गिरफ्तारी के समय तुरंत बनाएगा। लेकिन अरेस्ट मेमो तो चल जाएगा, चलो बाद में बना ले, कोई दिक्कत नहीं, लेकिन सुप्रीम कोर्ट की गाइडलाइंस है कि वो अरेस्ट मेमो अरेस्ट करते समय ही बनाएगा। और दूसरा पॉइंट ये है कि आपके परिवार वालों को 12 घंटे के अंदर अंदर सूचना दी जाएगी कि इसको गिरफ्तार कर लिया गया है। और तीसरा पॉइंट आता है ये कि 24 घंटे के अंदर अंदर नियरेस्ट मजिस्ट्रेट के सामने आपको पेश किया जाएगा। और चौथा पॉइंट ये है कि आपकी पसंद का वकील करने का आपको अधिकार दिया जाएगा। आपके मेडिकल की डिमांड करने पर आपका मेडिकल कराया जाएगा, किसी प्रकार की कोई मार कुटाई आपके साथ नहीं की जाएगी। अगर किसी बच्चे की गिरफ्तारी की जाती है तो बच्चे के लिए तो बहुत ही ज़्यादा सतर्कता बरतने का आदेश न्यायालय ने दिया है कि जब भी किसी बच्चे की गिरफ्तारी की जाएगी तो बिना किसी यूनिफॉर्म के उसकी गिरफ्तारी की जाएगी और इस तरीके से पेश आया जाएगा उसके सामने कि उसे जरा सा भी रत्ती भर भी डर ना लगे, क्योंकि चिल्ड्रन कोर्ट में तो यूनिफॉर्म अलाउ ही नहीं है, उसको बिल्कुल भी भय उत्पन्न नहीं होना चाहिए। तो दोस्तों ये थी छोटी-छोटी गिरफ्तारी से जुड़ी हुई कुछ महत्वपूर्ण बातें जो शायद लोगों को पता हो तो उनके साथ जितना कि अब अत्याचार होता है उतना ना हो सके। कुछ तो फ़र्क पड़ता है ना यार एक ज्ञानी आदमी में और एक अज्ञानी आदमी में। तो उम्मीद करता हूँ दोस्तों आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर ये वीडियो अच्छा लगा है तो शेयर कीजिए, लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए। अगर आपको कोई क्वेश्चन हो तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं, मैं उसका आंसर जल्द ही दूंगा। तो मिलते हैं अगले वीडियो में।